क्या आप जानते हैं कि आपके पैसे की एक पावर होती है, आपके capital की एक पावर होती है? तो क्या होती है आपके पैसे की पावर, क्या होती है आपके capital की पावर? तो चलिए उस बारे में बात करते हैं। देखिए, आप सब लोग जानते हैं कि मैं बैंक nifty में ऑप्शन में trading करता हूं, तो उसी का एग्जांपल देखिए मैं आपको समझाता हूं। देखिए, अगर मेरे पास वन लाख रुपीस capital है तो मेरी money की power होगी वन टू थ्री परसेंट डेली, और उसके ऊपर अगर मैं ग्रेड करता हूं, वन टू थ्री परसेंट का टारगेट मेरा कंप्लीट हो गया, लेकिन उसके ऊपर मैं ग्रेड करता हूं, एक दिन मेरे का प्रॉफिट होगा, दूसरे दिन होगा, तीसरे दिन होगा, लेकिन चौथे दिन कभी ना कभी तो, तो मेरा नुकसान होना ही है। तो अपने पैसे की पावर क्या है ये आप खुद अपना दिमाग लगाइए और उसी से trading कीजिए। अगर आप गलत इस्तेमाल करते हो उस पावर का तो आपका capital जीरो हो सकता है।